हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त DD Singh. आज के सेशन में हम लोग एक स्लैब बेस्ड प्रोग्राम पढ़ेंगे। स्लैब बेस्ड से मेरा मतलब यह है कि ये एक मेन्यू ड्रिवन प्रोग्राम होगा। इसमें स्पेशली मैं एक शोरूम के डिस्काउंट की बात करूंगा कि अगर आप इतने अमाउंट की परचेजिंग अगर करते हैं तो हमें इतने परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन की तरफ। पहले हम सवाल को समझेंगे। एक क्लोथ का शोरूम है, नॉर्मली क्या होता है, फेस्टिवल पर डिस्काउंट्स होते हैं, राइट? जैसे हम लोग आजकल कोचिंग रन कर रहे हैं आगरा में, तो जैसे अभी कोई बच्चा आ रहा है, हम ये चाहते हैं बच्चे का माइंडसेट क्या होता है, दीपावली के बाद ज्वाइन करूंगा, दीपावली के बाद ज्वाइन करूंगा। तो हम जैसे लोग क्या है, थोड़े से स्मार्ट तो हो ही जाते हैं ना, तो क्या करेंगे, नहीं भाई अगर आप दीपावली से पहले ज्वाइन करेंगे तो हम आपको इतना डिस्काउंट दे देंगे, राइट। बच्चा क्या करता है, उस डिस्काउंट में वो अट्रैक्ट हो जाता है। सो मैं उसी से रिलेटेड एक डेमो पढ़ाने जा रहा हूं, बट इफ एल्स में ये मेन्यू ड्रिवन एप्लीकेशन है। कैसी एप्लीकेशन है? Menu driven. Line by line समझाऊंगा पहले। A cloth showroom has announced a festival discount on total cost of items purchased. उसमें स्लैब सेट कर दी है उसने कि भाई अगर आप दो हजार रुपए तक की अगर परचेजिंग कर रहे हो तो उस पर इतना डिस्काउंट मिलेगा, और अगर आप पांच हजार की कर रहे हो तो इतना मिलेगा। तो सवाल क्या है, write a program to input a total cost, कि आपने कितने की परचेजिंग की है, and display the amount to be paid by the purchaser. आपने देखा होगा जब आप मेडिकल की दुकान पर जाते हैं तो वो पहले आपका बिल लगा देगा, राइट? फिर आपको देख करके भाई मुझे ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट देना है या टेन परसेंट का डिस्काउंट देना है, तो टोटल कॉस्ट कुछ और होती है, बट जो नेट अमाउंट होता है, जो हमें पे करना होता है, वो अलग होता है। तो हमें क्या करना है, इनपुट में तो टोटल कॉस्ट लेनी है भाई कि उसका कितना बैठा, and display the amount to be paid, और पे कितना करना है ये भी आपको उसमें बताना पड़ेगा। तो मैंने एक स्लैब बना रखा है guys, this is the slab. See, अगर आपने दो हजार तक अप टू, एक चीज ध्यान रखना बेटा, ये अप टू फप टू में ही बच्चा फंस जाता है। इसका मतलब यह है कि इसके अंदर ये टू थाउजेंड भी इंक्लूडेड है, तब उसे कितने परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, फिफ्टीन परसेंट का। अगर टू थाउजेंड से लेकर फाइव थाउजेंड तक है, ध्यान रखना अगर टू थाउजेंड इसमें इंक्लूड कर लिया तो यहाँ पर टू थाउजेंड वन से होगा ये, देन 25% का डिस्काउंट है, 5000 टू 10,000 है तो इतना मिलेगा। और भाई साहब अगर आपने 10,000 से ज्यादा की अगर परचेजिंग कर ली तो आप ये समझ लेना कि आपको कितने का डिस्काउंट मिलेगा भाई साहब, 50% का। मैं थोड़ा सा आपको इसका ड्राई रन करके दिखाना चाहता हूं, फिर आपके सामने इस प्रोग्राम को स्टेप बाय स्टेप बना के दिखाऊंगा। सबसे पहले क्योंकि हम यूजर से इनपुट लेने का प्लान कर रहे हैं तो हम एक पैकेज इंपोर्ट कराते हैं यूटिल करके, जावा डॉट यूटिल। क्लास बना ली, क्लास का नाम कैन बी एनीथिंग, बट हम नॉर्मली सेंसिबल नाम ही रखते हैं। हमारे प्रोग्राम का जो एग्जीक्यूशन है ना गाइस, वो मेन से शुरू हो रहा है। Our program execution start from main. अब मुझे बस आपको बताना, कुछ वेरिएबल डिक्लेयर किए, जैसे अमाउंट के लिए, डिस्काउंट के लिए डी, ये नेट हो गया, इसको हम वेरिएबल का डिक्लेरेशन कहते हैं। यहां पे स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया, एक मैसेज डाला, क्योंकि अब हम इनपुट डबल में ले रहे हैं, राइट, क्योंकि हमने ऊपर जो वेरिएबल बनाया वो डबल टाइप का बनाया, तो नेक्स्ट डबल से वो अमाउंट यहां आ जाएगा। इतना कर लेंगे आप लोग। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है वो समझो। मैंने कहा कि अगर आपने जो अमाउंट डाला है, अगर उसकी जो परचेजिंग वो टिल 2000 तक है, तो 15% का डिस्काउंट है ना। परसेंटेज का मतलब जानते हैं, प्रतिशत, यानी कि डिवाइड बाई 100। तो 15 को जब डिवाइड बाई 100 करोगे तो 0.15 हो गया ना। सो मैंने क्या लिखा, 0.15 इंटू अमाउंट। अमाउंट का ही तो 15% निकालोगे, तो वो डिवाइड बाई 100 100 न करके मैंने पहले से ही उसका परसेंटेज निकाल लिया, डिवाइड बाई 100 कर लिया था इसको मैंने। अब ध्यान रखना इस चीज पे मैं क्यों आपसे बहुत ज्यादा फोकस कर रहा हूं, यहां लेस देन इक्वल टू लगा हुआ है, इसका मतलब 2000 इंक्लूडेड है, तो ध्यान रखना यहां पे ग्रेटर देन 2000 है बेटा, इसका मतलब 2000 से ऊपर, 2000 नहीं। और यहां पर कितने परसेंट का डिस्काउंट था, 25%। तो डिवाइड बाई 100 करोगे तो क्या होगा वो 0.25। देन अगर 5000 से ऊपर और 10,000 तक है तो 35%, और अगर 10,000 से ऊपर है तो 50%। 0.5 लिख लो या 50 लिख लो, बात तो बराबर ही है ना। आपको मेरी बात समझ में आ रही? 0.5 और 50, इतनी मैथ तो आपकी है ना। और सबसे इंपॉर्टेंट खेल जो आप गड़बड़ करते हैं, सी बच्चा क्या करता है पता है, टॉपर टॉपर बच्चों को देखा है मैंने, सारा कुछ कैलकुलेट कर लेंगे बट उस अमाउंट में से उस डिस्काउंट को माइनस करना भूल जाते हैं। तो भाई साहब जो नेट अमाउंट आया होगा, भाई अमाउंट में से डिस्काउंट को कम कर दिया जो आपको पे करना है, नेट अमाउंट जो पेबल अमाउंट होता है वो यहां पर हमने प्रिंट करा। आई होप आपको थोड़ा सा आइडिया जरूर इसके अंदर लगा होगा, राइट।
मैं आपको इस प्रोग्राम को स्टेप बाय स्टेप करके दिखाना चाहता हूं, राइट। आप इस स्लैब का जरूर ध्यान रखना गाइस, इस स्लैब की मुझे जरूरत पड़ेगी, राइट। सो आप अपनी किसी भी फेवरेट आईडी में ये काम कर सकते हैं, बट मैं छोटे बच्चों को ध्यान में रख के ये प्रोग्राम बना रहा हूं। जो बच्चे आईसीएसई नाइन्थ और टेंथ के बच्चे होते हैं उनको ध्यान में रख के ये प्रोग्राम है। तो अगर आपका बैकग्राउंड आईसीएसई है तो आपके लिए ये प्रोग्राम पूरी तरह से फिट है। आपको मैं एक बहुत बड़ा दावा कर रहा हूं, अगर ये सारे प्रोग्राम इससे पहले और इसके बाद जो मैं पढ़ाऊंगा अगर वो आपने कर लिए, guaranteed you will get hundred out of hundred. जो बच्चे आईसीएसई बोर्ड के नहीं है और उसके बावजूद भी ये प्रोग्राम देख रहे हैं, तो आप ये समझ लेना डेटा स्ट्रक्चर पढ़ने से पहले आप ये प्रोग्राम करना, आपको गारंटीड इसमें सफलता मिलेगी। सो, मैंने यहां पर एक क्लास बनाई और उसका नाम लिखा शोरूम। क्लास बन गई भाई, जस्ट डबल क्लिक here. जो इसमें से या कंट्रोल ए करके डिलीट कर दो ना, हर चीज हटा दी यहां से। जस्ट इंपोर्ट वन पैकेज, एक क्लास बना दिया आपने शोरूम, स्ट्रिंग आर्गेस। और अब यहां पर यहां से आगे की ये तो सब में लिखना पड़ता है ना भाई। सबसे पहले आप वेरिएबल का डिक्लेरेशन करिए, राइट, वेरिएबल डिक्लेरेशन। यहां पर क्या है पता, डबल एएमटी, एएमटी बोले तो अमाउंट, फिर डिस्काउंट। और मैं आपको अंदर की बात बताऊं, जहां डबल टाइप की वैल्यू वहां तो जीरो पॉइंट जीरो दे लिया करो भैया, जीरो दे लोगे तब भी चलेगा, zero point zero is more good, double को अच्छा लगता होगा। और यहां पर क्या लिखा मैंने, नेट अमाउंट। सो यहां पर क्या लिख दिया, नेट करके, सिंपल। अब आपको स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना चाहिए, सिस्टम डॉट इन।
क्या लिखना पड़ेगा बेटा? Enter the total cost of purchase. यहां पे क्या लिखा आपने? Amount is equal to S C dot next line, sorry next line नहीं होगा भाई, next double, next line string के लिए होता है, sorry. If this is through guys, उसके बाद आप चेक्स लगाने हैं बस आपको। If amount less than equal to 2000, so देखिए क्योंकि एक स्टेटमेंट है ना, we have only one statement, तो करली ब्रेसेस इस केस में ऑप्शनल होते हैं बेटा। सो मैंने यहां पे लिखा 0.15 into AMT, else if greater than 2000, AMT less than equal to 5000, D is equal to कितना था? C, जो 2 टू 5000 है ना उसमें 25% था ना, बट यहां ग्रेटर देन इक्वल टू लगाया इनटू अमाउंट। ऐसे ही एल्स इफ अगर अमाउंट 5000 से ज्यादा हो और वही अमाउंट अगर less than equal to what 10,000, तो डिस्काउंट उस केस में कितना होगा बेटा? 35%, right, into amount. Last point guys, हालाँकि यहां लगाने की जरूरत भी नहीं थी वैसे, बट फिर भी for a clarity purpose, amount अगर 10,000 से ज्यादा है तो डिस्काउंट कितना होगा बेटा? 50%। नाउ जो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, आज से 3-4 साल पहले किसी टॉपर से यही गड़बड़ हो गई थी भाई साहब। नॉर्मली ये ICSE से रिलेटेड मैं बात करता रहता हूं। उससे क्या गड़बड़ हुई कि वो अमाउंट में से डिस्काउंट नहीं माइनस कर पाया, और डिस्काउंट हमेशा माइनस होते हैं भैया, यानी कि जो एरियल है लाइक, अ, बोनस वगैरह है वो ऐड होते हैं, डिस्काउंट हमेशा माइनस होता है। So system dot out dot print L N, और मैंने यहां पे लिख दिया नेट अमाउंट, ऐसे लिख दो पेबल, Payable net amount is equal to, और यहां पर नेट लिख दिया। दैट्स इट गाइस। ये कहानी मैंने आपको इसके अंदर समझाई। आप इसे कंपाइल कर दो, नो सिंटैक्स एरर, कोई एरर नहीं है। आप इससे बाहर आओ, राइट क्लिक करो, main, see what is wrong guys, scanner class बनाया, यस वो थोड़ा वेट कर रहा था, प्रोसेसिंग में था। यहां पे जैसे मैंने लिखा 15,000 which is greater than 10,000 ना, ये 10,000 से ज्यादा है ना, तो 50% का डिस्काउंट मिलना चाहिए भाई। देखो मिल रहा है, साढ़े सात हजार रुपए पे करने, 7,500। इस पूरे प्रोग्राम में अगर मुझसे कोई पूछे तो दो चीजें याद रखनी चाहिए। एक तो ये वाली जहां पे लेस देन इक्वल टू लगाए तो वहां पे आगे चल के ग्रेटर देन का साइन लगाए। अगर ग्रेटर देन इक्वल लगाओगे तो यहाँ पे 2001 लिखना पड़ेगा भाई आपको, 2001। तो ये सारी जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज आप मुझे कमेंट में जरूर बताना। Thank you so much.